So hi what is up guys welcome back to the Computer Mind. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे oops concept ऑफ पाइथन के बारे में या फिर पाइथन के object oriented programming के बारे में हम बात करेंगे। हम जानेंगे बहुत सारे object oriented programming के कॉन्सेप्ट के बारे में, सीखेंगे कैसे object oriented programming करा जाता है पाइथन में और भी बहुत सारी चीजें सीखेंगे। तो अगर आप इस चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करना ना भूलना ताकि आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे, ट्यूटोरियल, हैकिंग के कोर्स सब कुछ आपको मिलते रहे। अगर आपको हैकिंग सीखना है तो डिस्क्रिप्शन में कंप्लीट कोर्स के लिंक दिया गया है, क्लिक करें और हमारे playlist में जाइए हैकिंग के और कंप्लीट हैकिंग सीख लीजिए। पाइथन सीखना है तो भी दिया गया है, सब कुछ आप सीख सकते हो। और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना ताकि लाइव सेशन और लाइव अपडेट्स आपको मिलते रहे। तो चलिए अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं oops मतलब क्या है। oops मतलब है object oriented programming. अभी object oriented programming का मतलब क्या है, जैसे कि बहुत सारे object oriented programming लैंग्वेजेस है, जैसे कि पाइथन हो गया, जावा हो गया, सी प्लस प्लस हो गया, ये सारे object oriented programming लैंग्वेज है। अभी तक हमने जो पाइथन सीखा पाइथन कोर्स में कि पाइथन को कैसे फंक्शनली प्रोग्राम कर सकते हैं, मतलब फंक्शन को यूज करने के बाद पैरामीटर उसके अंदर पास करने के बाद कैसे फंक्शन को यूज करके हम कोई भी प्रोग्राम बना सकते हैं और कैसे हम मॉड्यूल वाइज मतलब प्रोसीजर वाइज हम कैसे एक बड़ी पाइथन प्रोग्राम को छोटे-छोटे भागों में मॉड्यूल की तरह बांट के बाद में सबको जोड़ के एक बड़ा प्रोग्राम कैसे बना सकते हैं। तो ये दो तरीके तो हमने सीख गए, एक प्रोसीजर वाइज मतलब मॉड्यूल वाइज और दूसरा है फंक्शनल प्रोग्रामिंग मतलब फंक्शन को यूज करके। अभी हम कदम रखने वाले हैं object oriented programming में। तो अभी object oriented programming में इस फंक्शन को कहा जाता है मेथड। जो सारे हम वेरिएबल्स या फिर जितने सारे हम पैरामीटर आर्ग्यूमेंट यूज करते हैं उनको कहा जाता है एट्रीब्यूट और फंक्शन को कहा जाता है मेथड। अभी object oriented programming मतलब पहले समझते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं ऑब्जेक्ट मतलब क्या है। तो फिजिकल वर्ल्ड में ऑब्जेक्ट कुछ भी हो सकता है, चाहे वो मोबाइल हो, चाहे वो लैपटॉप हो, चाहे वो डेटा केबल हो, या फिर चाहे कोई भी चीज हो, सब चीज को ऑब्जेक्ट कहा जाता है। अभी फिजिकल वर्ल्ड में जो सारे ऑब्जेक्ट है उनको किसी ना किसी तरीके से बनाया जाता है। तो एक ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए दो चीजें मेनली चाहिए होता है फिजिकल वर्ल्ड में। एक होता है रॉ मटेरियल, जिस चीज से हमें बनाना होता है, लाइक अगर हम प्रोसेसर की बात करें तो सिलिकॉन चिप से बनती है तो सिलिकॉन रॉ मटेरियल हो गया। और दूसरा है सेफ डिजाइन या फिर ब्लूप्रिंट, जिसके द्वारा जिस टेक्निक के द्वारा या फिर जिस डिजाइन के द्वारा हम उस चीज को आकार देते हैं, शेप देते हैं और उसके बाद वो उस ऑब्जेक्ट में बदलता है, उसे कहा जाता है ब्लूप्रिंट या फिर डिजाइन। तो सेम तरीके से पाइथन मतलब डिजिटल वर्ल्ड में जैसे पाइथन प्रोग्रामिंग में कोई भी अगर आप चीज बनाओ तो उसे आप ऑब्जेक्ट के हिसाब से ट्रीट कर सकते हो as a object, as a virtual object. मान लो आप एक वर्चुअल कंप्यूटर बनाना चाहते हो जिसमें जैसे आप वो ऑब्जेक्ट यूज करोगे उस कंप्यूटर के जितने भी स्पेसिफिकेशन है, मतलब उसका रैम कितना जीबी है, प्रोसेसर कौन सा है, सब चीजें प्रिंट कर देगा। तो उसे बनाने के लिए भी आपको दो चीजें चाहिए होता है, एक है रॉ मटेरियल, मतलब एक है वो जिस चीज से आप बना सकते हो, और दूसरा है उसका डिजाइन या फिर ब्लूप्रिंट। तो पाइथन में object oriented programming में डिजाइन को कहा जाता है क्लास, क्लास से इसे नोटिफाई किया जाता है और जो ऑब्जेक्ट है उसे ऑब्जेक्ट ही कहा जाता है। तो अभी बात करते हैं क्लास के बारे में। क्लास मतलब वो ब्लूप्रिंट या फिर वो डिजाइन जिस डिजाइन में आप किसी भी ऑब्जेक्ट या फिर किसी भी मटेरियल को एक शेप दे सकते हो वर्चुअल पाइथन में। तो अभी क्लास भी बनते हैं दो चीज के से, एक है एट्रीब्यूट, दूसरा है बिहेवियर। अभी एट्रीब्यूट्स क्या है, बिहेवियर क्या है, ये बहुत ही आसान है, बस इनके नाम बहुत ज्यादा कठिन है बट इसका जो मेन कॉन्सेप्ट है बहुत ही आसान है। तो एट्रीब्यूट्स मतलब वेरिएबल्स या फिर पैरामीटर्स या फिर आर्ग्यूमेंट को कहा जाता है एट्रीब्यूट्स। मतलब अभी तक हमने जितने भी प्रोग्रामिंग सीखा पाइथन में, हमने देखा कि फंक्शन में भी हमें पैरामीटर या फिर आर्ग्यूमेंट पास करना होता है, या फिर हम कई सारे वेरिएबल यूज करते हैं। वेरिएबल क्या है अगर आप नहीं जानते तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हो वेरिएबल वाली वीडियो। तो उसमें कहा था हमने कि वेरिएबल क्या है, कैसे यूज करते हैं, तो सारी चीजें हमने आपको क्लियर किया था। तो वेरिएबल मतलब यहाँ पर एट्रीब्यूट्स कहा जाता है। तो क्लास में हम जितने सारे वेरिएबल यूज करेंगे उन सबको कहा जाता है एट्रीब्यूट्स, मतलब डेटा, मतलब जितने भी डेटा हम अंदर यूज करेंगे। उसके बाद दूसरा होता है मेथड्स या फिर बिहेवियर। मतलब मान लो कोई भी फिजिकल वर्ल्ड में कोई भी अगर आप डिजाइन बनाओगे तो उसमें बहुत सारी चीजें लगता है, इरेजर लगता है, पेन लगता है, आ, उसके बाद स्केल लगता है। तो सब चीजों के माध्यम से आप वो ब्लूप्रिंट बनाते हो, बट किसके ऊपर बनाते हो, किसी कागज के ऊपर या फिर किसी ब्लूप्रिंट के ऊपर। तो वैसे ही आप यहाँ पर एट्रीब्यूट्स मतलब वेरिएबल वो सारी चीजें हैं। लाइक यहाँ पर आप अगर कोई आर्ग्यूमेंट पास करो तो ये इरेजर, पेंसिल, पेन की तरह है। और फंक्शन या फिर मेथड को यूज किया जाता है एज ए बिहेवियर, मतलब आप जिस कागज के ऊपर लिख रहे हो यहाँ पर मेथड यूज किया जाता है उस कागज के बदले। मेथड मतलब फंक्शन। पाइथन का object oriented programming में हम फंक्शन को मेथड कहेंगे, ये आप याद रखना। तो अभी फंक्शन को हम यहाँ पर मेथड कहेंगे, तो ये सारे मेथड्स इस क्लास के अंदर होगा। पहले हम क्या करते थे, डायरेक्ट हम फंक्शन या फिर मेथड लिखते थे और तब उसे फंक्शन कहा जाता था। उसमें हम पैरामीटर यूज करते थे ताकि हम अपने मन मुताबिक वैल्यूज अंदर भेज सके फंक्शन के। बट यहाँ पर इसे मेथड कहा जाएगा और ये क्लास के अंदर होगा और इसे कहा जाएगा बिहेवियर। मतलब क्लास दो चीजों से बनती है, एक है एट्रीब्यूट्स मतलब वेरिएबल्स और दूसरा है मेथड्स या फिर बिहेवियर्स। तो उसके बाद जैसे क्लास बन जाता है, मतलब वो ब्लूप्रिंट जैसे डिजाइन हो जाता है, उसके बाद हम यूज करते हैं ऑब्जेक्ट, मतलब कुछ भी नहीं, बस एक बाहर का एक वेरिएबल इस लेते हैं, उसे ऑब्जेक्ट कहा जाएगा। और उसके बाद हम उस ऑब्जेक्ट को उस क्लास के अंदर एज ए एट्रीब्यूट या फिर वेरिएबल या फिर पैरामीटर या फिर आर्ग्यूमेंट के हिसाब से हम पास करेंगे। जैसे हम पास करेंगे, जैसे कारखानों में बड़े-बड़े मशीन होते हैं, उनके अंदर जैसे कोई स्लाइस ऑफ मटेरियल जाता है, उसके बाद वो शेप होके कैसे वो आकार लेता है, उसके बाद निकलता है मशीन में, वैसे हम क्लास के अंदर एज ए पैरामीटर उसे भेजेंगे उस ऑब्जेक्ट या वेरिएबल को, और उसके बाद वो क्लास अपने आप उसे एक शेप दे देगा और उसके बाद हमें जो ऑब्जेक्ट चाहिए वो निकल जाएगा। मतलब अगर हम प्रिंट स्टेटमेंट यूज करेंगे तो प्रिंट हो जाएगा, कंप्यूटर बनाना चाहेंगे तो कंप्यूटर की तरह वो प्रिंट कर देगा। बहुत सारी चीजें हो सकती है इसे, तो अभी आप उतना नहीं समझेंगे। तो ये सारी हो गई थियोरेटिकल पार्ट। अभी चलेंगे हम प्रैक्टिकल पार्ट में अपने कंप्यूटर स्क्रीन में और सीखेंगे कैसे ये प्रैक्टिकली हम लिखते हैं पाइथन प्रोग्रामिंग में। तो चलिए अभी कंप्यूटर स्क्रीन में।
तो अभी हम आ गए हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन में। तो यहाँ पर अभी समझते हैं object oriented programming. तो अभी इसे जूम करते हैं। तो अभी सबसे पहले हमने क्या कहा था, किसी भी ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए, चाहे वो वर्चुअली हो या फिर फिजिकली हो, हमें दो चीज़ें चाहिए होती है। एक है डिज़ाइन, दूसरी है ऑब्जेक्ट इटसेल्फ, मतलब जो रॉ मटेरियल है वो। तो सबसे पहले हमें एक डिज़ाइन बनाना पड़ेगा। तो अभी डिज़ाइन को इस पाइथन में कहा जाता है क्लास, और क्लास को दो चीज़ों से बनाई जाती है, एक है एट्रीब्यूट्स मतलब वेरिएबल से, और दूसरा है मेथड्स मतलब फंक्शन से। तो सबसे पहले क्लास कैसे बनाएं? तो सबसे पहले क्लास बनाने से पहले एक और चीज़ हम आपको दिखाना चाह रहे हैं, जैसे कि a इक्वल्स टू फाइव, ये एक इंटीजर हो गया, मतलब ए एक वेरिएबल है, एक खाली बॉक्स है जिसके अंदर फाइव एक इंटीजर वैल्यू हमने सेव किया। अगर हम इसे प्रिंट करें, P R I N T print, और उसके बाद हम यहाँ पर पैरेंथेसिस के अंदर अगर हम यहाँ पर टाइप टी वाई पी एक हम टाइप एक प्री डिफाइंड फंक्शन है, हमने बहुत पहले यूज़ किया था, आई होप यू रिमेंबर, उसके अंदर हम देंगे ए। तो अभी अगर हम इसे राइट क्लिक करें और इसे रन करें, उसके बाद नीचे देखेंगे तो यहाँ पर क्लास इंट दिखा रहा है। तो मतलब आप समझ लीजिए कि ये भी एक ऑब्जेक्ट ही है, इसकी जो डिज़ाइन है वो दिखा रहा है कि इसकी डिज़ाइन इंटीजर डिज़ाइन है, मतलब इसकी जो डिज़ाइन बनाया गया था वो एक इंटीजर टाइप का है, इसीलिए जो ये फाइव है ए, इसका जो टाइप है वो क्लास आ गया उसका इंट। तो ऐसे ही बहुत सारे प्री डिफ़ॉल्ट्स फंक्शन अवेलेबल है जो एक object oriented programming मतलब एक क्लास के अंदर लिखा हुआ होता है। अभी ये सारी चीज़ें, ये टाइप, ये क्या है, प्री डिफ़ॉल्ट, मतलब ये ऑलरेडी पाइथन में बनाया हुआ है। अभी आप अगर आपका खुद का एक object oriented programming फंक्शन बनाना चाह रहे हो तो कैसे बनाओगे, एक ऑब्जेक्ट बनाना चाह रहे हो इसके अंदर,
तो यहाँ पर सबसे पहले कोई भी ऑब्जेक्ट बनाने के लिए आपको सबसे पहले डिज़ाइन बनाना होगा। डिज़ाइन मतलब पाइथन प्रोग्रामिंग में क्लास। तो क्लास को कैसे बनाया जाता है,
बेहद आसान है क्लास बनाना। सबसे पहले आपको देना होगा C L A S S class. जैसे देंगे नीचे ब्लॉक पे आप देख पाएंगे एक वैलिड सिंटैक्स है क्लास नाम का। तो आ, क्लास देने के बाद उसके बाद एक स्पेस देना होगा, उसके बाद कोई भी आप वेरिएबल नेम दीजिए, मतलब ये क्लास का उस डिज़ाइन का नाम होगा। डिज़ाइन का नाम आप कुछ भी दे सकते हैं, वो एक वेरिएबल नेम है। तो यहाँ पर हम देंगे computer, C O M P U T R. मान लो हम कंप्यूटर के लिए बना रहे हैं तो कंप्यूटर देंगे। उसके बाद हमें क्या देना होगा, एक कोलन देना होगा। तो उसके बाद यहाँ पर आपको फंक्शन या फिर मेथड लिखना होगा, जैसे हम नॉर्मल फंक्शन लिखते थे। I hope you remember that हमने ऑलरेडी आपको सिखाया था यूज़र डिफाइंड फंक्शन कैसे लिखते हैं, कैसे नॉर्मल जैसे प्री डिफाइंड फंक्शन है वो कैसे लिखते हैं, सब चीज़ों के बारे में हमने आपको पहले ही बताया है। अगर आपने वीडियो मिस कर दिया है तो आई बटन में क्लिक करें या फिर डिस्क्रिप्शन में जाके आप वो वीडियो देख लो। तो यहाँ पर देंगे हम डेफ, जैसे हम नॉर्मल यूज़र डिफाइंड प्रोग्राम लिखते थे। तो यहाँ पर हम एक लिखते हैं कि feature, F E A T U R E, यहाँ पर फीचर बताएंगे कि कौन से सारे फीचर्स है। और उसके बाद हम देंगे पैरांथेसिस। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे हम एक पैरांथेसिस पे क्लिक करते हैं ऑटोमेटिकली इसके अंदर एक सेल्फ आ जाता है। तो ये सेल्फ है क्या, तो अभी इतना समझ लो एक, एक पॉइंटर है या फिर ये एक वेरिएबल की तरह है जो ओनली ऑब्जेक्ट को अपने अंदर लेने के बाद वो मूव करके यहाँ पर एज ए पैरामीटर उसे ले लेता है। तो वो क्या है कैसे है थोड़ी देर में अभी समझते हैं, आप अभी छोड़ दो। मान लो यहाँ पर सेल्फ है ही नहीं, अभी आप छोड़ दो। तो उसके बाद यहाँ पर हम कोई भी स्टेटमेंट दे देते हैं और उसके बाद एक कोलन देना आता है, वो तो याद ही है I hope. उसके बाद प्रिंट देते हैं, एक काम करते हैं प्रिंट। उसके बाद इसके अंदर लिखते हैं कि जो कंप्यूटर के स्पेसिफिकेशन है, जैसे कि प्रोसेसर हो गया I five comma eight G B RAM हो गया, उसके बाद comma one T B hard disk हो गया। हमने लिख दिया ऐसे, कुछ भी आप लिख सकते हो। ओके, तो ये अभी हमारा एक क्लास बन गया या फिर क्या बन गया, ब्लूप्रिंट या फिर वो डिज़ाइन। अभी हमें ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, मतलब रॉ मटेरियल लेना होगा। तो रॉ मटेरियल किस लिए लेना होगा, इस कंप्यूटर को बनाने के लिए। तो हमें ऐसी रॉ मटेरियल चाहिए जो कंप्यूटर बनाने के लिए सूटेबल हो। तो कैसे बनाते हैं, मतलब कोई भी आप एक वेरिएबल ले लो, कोई भी, चाहे वो कॉम्प, हम यहाँ पर कॉम्प वन लिए मतलब कंप्यूटर वन, आप कॉम्प टू, आप कुछ भी वेरिएबल ले सकते हो, A B C D E F G, इसका कोई भी सर्टन रूल नहीं है कि यही वाला वेरिएबल लेना होगा। उसके बाद इक्वल्स टू दे दो, इक्वल्स टू आप स्पेस दे के भी दे सकते हो, डायरेक्ट इक्वल्स टू लिख सकते हो बिना स्पेस के। उसके बाद स्पेस, उसके बाद यहाँ पर आपको मेंशन करना होगा कंप्यूटर, ये वाली क्लास। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम कौन सा मटेरियल ले रहे हैं, कंप्यूटर बनाने के लिए एक सूटेबल मटेरियल लेना चाह रहे हैं। तो जैसे हम फिजिकल वर्ल्ड में ढूंढते वैसे ही यहाँ पर बिना ढूंढ के आपको बस वो वेरिएबल नेम देना है, उसके बाद इक्वल्स टू देना है, उसके बाद उस क्लास का नाम देना है। तो ऑटोमेटिकली जो मटेरियल है, जो वेरिएबल है, वो उस क्लास के लिए या फिर वो उस डिज़ाइन के लिए सूटेबल बन जाएगा। उसके बाद आपको कॉम टू आप कितने भी ऑब्जेक्ट ले सकते हो, मतलब आप एक ब्लूप्रिंट या फिर डिज़ाइन से नॉट ओनली एक कंप्यूटर बना सकते हो, आप कितने भी कंप्यूटर जनरेट कर सकते हो उस डिज़ाइन को यूज़ करके। तो यहाँ पर वैसे हम com one, com two, com three आप कुछ भी ले सकते हो, कितने भी सारे वेरिएबल्स आप ले सकते हो, बस उनको आपको इसमें सूटेबल बनाना होगा। ऐसे ही कैसे कि comp one equals to computer, उसके बाद पैरेंथेसिस कॉम टू, उसके बाद कंप्यूटर पैरेंथेसिस। तो ये दोनों ऑब्जेक्ट हमारा बन गया। अभी इसे हमें सेव देना है, मतलब अभी तो हमने ऑब्जेक्ट लिया, अभी इसे डिज़ाइन करना होगा। तो डिज़ाइन कैसे करें, जैसे हम किसी भी फिजिकल वर्ल्ड में कैसे बनाते हैं, एक बड़ी एक इंडस्ट्रियल रोबोट होती है, उसके अंदर हम डिज़ाइन फिट कर देते हैं। कोई भी हम पीस ऑफ मेटल या फिर पीस ऑफ जिस चीज़ का जो सूटेबल रॉ मटेरियल है वो अंदर भेजते हैं, ऑटोमेटिकली वो कट होके अच्छी तरीके से सेप होके वो निकल आता है बाहर। तो वैसे हमें यहाँ पर क्या करना होगा, देखिए दो तरीके के होते हैं सिंटैक्स। सबसे पहले आपको देना होगा वो क्लास नेम कंप्यूटर, उसके बाद डॉट देना होगा, उसके बाद आप कौन सी मेथड यूज़ करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर आप not only one method feature, यहाँ पर आप कई सारे मेथड लिख सकते हैं, जैसे कि फीचर लिख सकते हैं, उसके बाद प्राइस लिख सकते हैं, डेफ प्राइस, उसके बाद उसके अंदर के जितने भी प्राइस होगा वो प्रिंट होगा, कितने सारे भी आप फंक्शन या फिर मेथड लिख सकते हैं। तो उसे हम मेथड कहेंगे यहाँ पर, तो मेथड लिख सकते हैं। अभी उसे आप यूज़ करना चाह रहे हो तो आपको क्लास देने के बाद, डॉट देने के बाद आपको वो वाली मेथड भी मेंशन करना होगा जो मेथड आप यूज़ करना चाहते हो उस ऑब्जेक्ट के लिए। तो अभी हम कैसे करेंगे, तो मान लो हम यहाँ पर फीचर वाली मेथड यूज़ करेंगे, तो फीचर दोगे तो नीचे देखोगे फीचर आ गया। अभी समझते हैं सेल्फ का मतलब क्या है। अभी आप यहाँ पर पैरामीटर आपको पास करना होगा। क्या पैरामीटर होगा, वो होगा एक ऑब्जेक्ट, मतलब जिस ऑब्जेक्ट को आप सेव देना चाह रहे हो उस ऑब्जेक्ट को इस मशीन के अंदर, इस कंप्यूटर क्लास के अंदर भेजना होगा। जैसे आप भेजोगे ये क्लास, ये कंप्यूटर डिज़ाइन ऑटोमेटिकली उस ऑब्जेक्ट को लेने के बाद उसे एक सेप दे देगा, और उसके बाद जो हमारे यहाँ पर स्टेटमेंट होगा उस मेथड में वो प्रिंट होगा या फिर वो रन हो जाएगा। अभी यहाँ पर ऑब्जेक्ट को जैसे आप इस पैरामीटर के अंदर लिखोगे वो ऑटोमेटिकली सेल्फ वाली वेरिएबल के अंदर फिट हो जाएगा, और ये सेल्फ उस ऑब्जेक्ट को लेने के बाद, मूव करने के बाद वो यहाँ पर ये ले आएगा और उसके बाद आप इसे यूज़ कर सकते हो। मतलब सेल्फ एक पॉइंटर की तरह है, मतलब एक खाली कंटेंट है। अभी ये ओनली ऑब्जेक्ट को कंटेंट करने के लिए यूज़ होता है। तो आई होप आप सेल्फ क्या होता है और किस लिए यूज़ करते हैं, ऑटोमेटिकली क्यों ये ले लेता है, आप समझ गए होंगे कि ये हर फंक्शन में होगा, हर मेथड में, ताकि कोई भी अगर आप ऑब्जेक्ट पास करो तो उसके लिए एक कंटेनर तो होना चाहिए ताकि उसे मूव कर पाओ। तो उसी लिए सेल्फ को एज ए कंटेनर यूज़ किया जाता है उस ऑब्जेक्ट को कंटेन करने के लिए। तो मान लो यहाँ पर हम कॉम्प वन देंगे तो कॉम्प वन, बस आपको कुछ और नहीं देना है। तो अभी अगर आप राइट क्लिक करें, रन करें, उसके बाद आप यहाँ पर आप देख सकते हो कि I five eight G B one T B run हो गया, मतलब प्रिंट हो गया इस कॉम्प वन के लिए। अगर आप कॉम्प टू के लिए दोगे यहाँ पर अलग से दे सकते हो या फिर सेम में इस पर एडिट करके दे सकते हो, रिजल्ट सेम आएगा क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी हमने प्रिंट में जो स्टेटमेंट है वो अनचेंजेबल है, मतलब वो हमने खुद के तरफ से दिया है। यहाँ पर आप बाद में हम देखेंगे थोड़ी देर बाद कि कैसे आप वेरिएबल देने के बाद बाहर से आप इनपुट दे सकते हो, बाहर से आप वैल्यूज भेज सकते हो। तो यहाँ पर और एक तरीका है इससे आसान, कैसे आप सेव दोगे। तो सबसे पहले आपको लिखना होगा उस ऑब्जेक्ट का नाम, जैसे कि यहाँ पर कॉम टू लेते हैं आपकी बात, तो कॉम टू, उसके बाद आपको देना है डॉट, उसके बाद आपको उस मेथड का नाम देना होगा जो मेथड इस क्लास के अंदर है जिसे आप यूज़ करना चाह रहे हो अभी। जैसे कि फीचर है तो फीचर को आप यूज़ करना चाह रहे हो मान लो, तो यहाँ पर आपको डॉट फीचर देना होगा, पैरेंथेसिस देना होगा और उसके अंदर कुछ भी नहीं देना होगा। क्यों? अभी हमारे पास कितने पैरामीटर है, एक ही पैरामीटर है, क्या है मतलब कॉम टू है, तो कॉम टू को ही हम एज ए पैरामीटर यूज़ कर सकते हैं और वो तो हमने फर्स्ट लिख दिया। तो हमने पहले, बहुत पहले हमने सीखा था कि पैरामीटर कितने तरीके से पास किया जाता है। एक है डॉट, उसके बाद फंक्शन होता है और एक होता है पैरेंथेसिस के अंदर। आई होप यू रिमेंबर. तो यहाँ पर हमने ऑलरेडी डॉट के पहले हमने वो जो वैल्यू तो हमारे हाथ में वो हमने एज ए पैरामीटर पास कर दिया, तो अभी हमें इसीलिए पैरामीटर पास करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है एक और सिंटैक्स इस ऑब्जेक्ट को सेव देने के लिए। क्या है, सबसे पहले ऑब्जेक्ट नेम, उसके बाद डॉट, उसके बाद उस फंक्शन या फिर मेथड का नेम जो उस क्लास के अंदर है और आप यूज करना चाह रहे हो, उसके बाद पैरेंथेसिस, उसके बाद और कुछ नहीं। तो यहाँ पर राइट क्लिक रन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो डबल आ गया कि I five, I five eight G B eight G B, एक है इस का आउटपुट और एक है इसका आउटपुट। आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पर ब्रेक पॉइंट दे सकते हो और यहाँ पर ब्रेक पॉइंट दे सकते हो, उसके बाद राइट क्लिक करके डिबग करके समझ सकते हो और अच्छी तरीके से अगर आप चाहो। यहाँ पर हम नहीं दिखाएंगे, हालांकि हमने कई बार दिखाया है कैसे डिबग करते हैं, कैसे डिबग को यूज़ करके और अच्छी तरीके से मैनुअल एग्जीक्यूशन के द्वारा आप कोड को और अच्छी तरीके से समझ सकते हो और उसके अंदर के जो भी डिबग है वो एनालाइज कर सकते हो। सो, अगर आपने नहीं देखा है डिबग वाली वीडियो तो आई बटन पे क्लिक करके या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे जाके आप देख सकते हो। तो उसके बाद कुछ और अभी जानते हैं। तो यहाँ पर अभी हम इनिट के बारे में जानेंगे, स्पेशल कंस्ट्रक्टर मेथड या फिर कंस्ट्रक्टर फंक्शन। तो अभी चलिए जानते हैं इनिट या फिर कंस्ट्रक्शन फंक्शन के बारे में या फिर मेथड के बारे में। तो इनिट मेथड क्या है? तो अभी मान लो कि यहाँ पर हम I five eight G B one T B दोनों ऑब्जेक्ट के लिए सेम आ रहे हैं, हम देना चाह रहे हैं अलग-अलग वेरिएबल। तो यहाँ पर हम वेरिएबल यूज़ करेंगे एज ए पैरामीटर और हम बाहर से क्या करेंगे, वेरिएबल की या फिर पैरामीटर्स की वैल्यू पास करेंगे। तो कैसे करें?
तो यहाँ पर वेरिएबल दो तरीके के होते हैं, एक है इंस्टेंस वेरिएबल, दूसरा है क्लास या फिर स्टैटिक वेरिएबल। अभी इंस्टेंट वेरिएबल और क्लास वेरिएबल में क्या डिफरेंस है और दोनों को किस लिए यूज़ किया जाता है, तो सबसे पहले ये चलिए जानते हैं इंस्टेंस वेरिएबल के बारे में। तो इंस्टेंस वेरिएबल को एक अलग मेथड्स के अंदर लिखा जाता है। जैसे नॉर्मल फंक्शन में हम क्या करते थे, वेरिएबल यहाँ पर सेल्फ के बाद आप डायरेक्ट मेंशन कर देते थे, उसके बाद हम क्या करते थे, उस वेरिएबल को यूज़ कर पाते थे उस फंक्शन के अंदर। बट किसी क्लास में अगर आपको वेरिएबल यूज़ करना है इंस्टेंस वेरिएबल, तो उसके लिए उस वेरिएबल्स को एक अलग मेथड्स में डिफाइन करना होता है पहले, और उस मेथड का नाम है इनिट मेथड। तो अगर आप सी प्लस प्लस अगर सीख के आए या फिर बाकी सारे लैंग्वेजेस में इसको कहा जाता है कंस्ट्रक्शन फंक्शन। सो अगर आप आ, बाकी सारे लैंग्वेज ऑलरेडी सीख गए तो आपको पता होगा कंस्ट्रक्शन फंक्शन क्या है। सेम यहाँ पर कंस्ट्रक्शन फंक्शन को इनिट मेथड कहा जाता है। अब कैसे लिखे और ये कैसे यूज़ करें और क्यों यूज़ करें, तो सबसे पहले आपको देना होगा डेफ। जैसे नॉर्मल यूज़र डिफाइंड फंक्शन है, ये भी एक फंक्शन है, बस इसका नाम कुछ अलग होता है। उसके बाद आपको दो अंडरस्कोर देना होता है, एक अंडरस्कोर उसके बाद दूसरा अंडरस्कोर, उसके बाद I N I T. तो यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे I N I T के नाम का एक मेथड अवेलेबल है, तो उसमें डबल क्लिक करो तो यहाँ पर सेल्फ ऑटोमेटिक ले लेता है। और सेल्फ क्यों लेता है, ताकि उस ऑब्जेक्ट को, जिस ऑब्जेक्ट को आप पास करोगे पहले, वो ऑब्जेक्ट क्या होता है एज ए आर्ग्यूमेंट उस आ, किसी भी कोई भी फंक्शन हो या फिर मेथड हो उसमें पास होता है, और उसके पास करने के लिए सेल्फ यूज होता है। तो सेल्फ तो ऑब्जेक्ट के लिए है। तो अभी यहाँ पर क्या करोगे, मान लो कि यहाँ पर तीन चीज़ें हैं, एक है प्रोसेसर, दूसरा है रैम और तीसरा है हार्ड डिस्क। या फिर आप एक काम कर सकते हो, ओनली रैम और एच डी मतलब हार्ड डिस्क कितना है वो ले सकते हो, दो चीज़ें। तो यहाँ पर सबसे पहले मान लो आपको दो वेरिएबल चाहिए, तो कॉमा दे के आप कोई भी दो वेरिएबल नेम दे दो, कॉमा ए बी दे सकते हो। या फिर यहाँ पर हम एक काम करते हैं, रैम चाहिए हमें और एच डी मतलब हार्ड डिस्क कितना है वो चाहिए, तो हमने रैम और एच डी दे दिया। तो आप कुछ भी दे सकते हो, नाम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नाम एक वेरिएबल है तो आप कुछ भी वेरिएबल नेम दे सकते हो। अभी यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको इसे डिफाइन करना है। तो इनिट फंक्शन में या फिर कंस्ट्रक्शन मेथड में इस इनिट मेथड के अंदर कोई भी वेरिएबल, इंस्टेंस वेरिएबल डिफाइन करने के लिए आपको पहले लिखना होगा A C L F self, उसके बाद डॉट, उसके बाद name of the variable like यहाँ पर रैम, उसके बाद इक्वल्स टू आपको देना होगा रैम। तो ये वेरिएबल डिफाइन हो गया। ऐसे डिफाइन करते हैं। दूसरा वेरिएबल भी आपको जितना वेरिएबल होगा उन सबको आपको डिफाइन करना होगा। तो दूसरा यहाँ पर दे देते हैं H D equals to H D. तो दोनों वेरिएबल हमने डिफाइन कर दिया। अभी यहाँ पर आप एक काम कर सकते हो, इस सेल्फ के बदले यहाँ पर आपको डायरेक्ट सेल्फ के बदले और कुछ नहीं देना है, ओनली सेल्फ देना है। और यहाँ पर आप एक काम कर सकते हो, अभी इन वेरिएबल्स को इस प्रिंट के अंदर यूज़ कर सकते हो। कैसे, एक काम करो, यहाँ पर देते Your computer config config या फिर कॉन्फ़िगरेशन आप दे सकते हो, हम कॉन्फ़िग देते हैं। Is is स्पेस दे देते हैं। उसके बाद यहाँ पर कॉमा आप प्लस भी दे सकते हो। इसके अंदर कितने सारे मेथड्स हमने दिखाया था, कैसे किसी भी वेरिएबल को किसी प्रिंट फ़ंक्शन के अंदर लिखा जाता है फॉर्मेट सिंटैक्स से। बहुत सारे सिंटैक्स हमने आपको सिखाया था। आई होप आपको याद है। तो यहाँ पर कॉमा देने के बाद भी आप दे सकते हो, ये एक अलग सिंटैक्स है। तो यहाँ पर आपको अब जो वेरिएबल है वो मेंशन करना है, जो वेरिएबल प्रिंट करना है। बट यहाँ पर अगर आप डायरेक्ट आप रैम दोगे तो ये काम नहीं करेगा। आप देख सकते हो यहाँ पर लाल आ गया नीचे। क्यों? क्योंकि रैम एक इनवैलिड सिंटैक्स है। तो आपको पहले सेल्फ देना होगा, सेल्फ डॉट उसके बाद रैम। तो यहाँ पर सेल्फ डॉट रैम देना होगा। तो अभी ये as a instance variable treat किया जाएगा। और उसके बाद कॉमा, उसके बाद self A C L F self, दूसरा ले लेते हैं यहाँ पर एच डी। तो हमने दोनों दे दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्लास हो गया हमारे यहाँ पर, इनिट मेथड हो गया। इनिट मेथड के अंदर हमने ये दे दिया। तो यहाँ पर अभी क्या कर सकते हो आप, आप इस कॉम वन और कॉम टू के अंदर आप भेज सकते हो वेरिएबल नेम। यहाँ पर डायरेक्ट यहाँ पर भी भेज सकते हो। यहाँ पर कई सारे मेथड्स है। सबसे पहले हम आपको सबसे आसान सिखाते हैं। तो सबसे पहले सबसे आसान जो मेथड्स है वो है इस कंप्यूटर के अंदर जब आप उस ऑब्जेक्ट को, उस सूटेबल रॉ मटेरियल को ले रहे हो और उसके लिए जब आप कंप्यूटर लिखोगे तब इस पैरेंथेसिस के अंदर आप पास कर सकते हो। तो सबसे पहले सेल्फ तो ये ऑटोमेटिकली पास हो जाता है। तो ये जो कॉम है डॉट कॉम, ये automatically as a self pass होता है। चाहे आप यहाँ पर दो, चाहे आप डॉट कॉम के आगे दो या फिर अंदर दो। अंदर तो हम पास करते ही है, बट अगर आप पहले देते हो तो ये automatically as a self pass हो जाता है, और अगर अंदर दो तो फिर भी एज ए सेल्फ पास हो जाता है, मतलब एज ए सेल्फ आर्ग्यूमेंट। उसके बाद हमें देना होता है रैम। तो आपको सिर्फ रैम और एच डी का वैल्यू पास करना होगा। तो यहाँ पर एट जी बी कॉमा उसके बाद एच डी मतलब वन टी बी दे सकते हो आप। तो यहाँ पर ये डबल कोलोन के अंदर क्योंकि एक स्ट्रिंग होगा ये, तो eight G B comma double colon के अंदर वन टी बी तो दे दिया। कंप्यूटर टू में हम पास करते हैं सिक्सटीन जी बी कॉमा, आप स्पेस दे सकते हो, नहीं भी दे सकते हो, आपकी मर्जी। तो यहाँ पर दो टी बी हमने दे दिया। अभी हम देखते हैं क्या होता है, बट यहाँ पर एक और चीज़ करते हैं। इस इनिट मेथड के अंदर आप ओनली वेरिएबल्स ही डिफाइन कर सकते हो, ऐसा नहीं है, आप कुछ और भी लिख सकते हो। और ये इनिट मेथड अपने आप सबसे पहले एग्जीक्यूट होता है, चाहे आप कॉल करो या ना करो इस फंक्शन को। इसीलिए हम समझाने के लिए यहाँ पर प्रिंट हाई हम लिख देते हैं। तो अब देखना, हम तो ओनली किसे कॉल कर रहे हैं, इस फीचर फंक्शन को, बट हम जैसे फीचर फंक्शन को कॉल करेंगे, मतलब इस क्लास के किसी भी फंक्शन को हम कॉल करें, सबसे पहले इनिट फंक्शन ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाता है। कैसे हो जाता है देखते हैं, राइट क्लिक करते हैं, रन करते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो हाई आ गया एक बार, दूसरी बार हाई आया और तीसरी बार आया your computer config is eight eight G B one T B और दूसरी बार आया sixteen G B two T B. तो दो बार हाई क्यों आया? क्योंकि हमने दो बार फीचर को कॉल किया, एक बार इस सिंटैक्स से हमने कॉल किया, एक बार इस सिंटैक्स से। हालांकि दोनों सिंटैक्स एक ही काम करता है, बट अलग-अलग सिंटैक्स आप किसी को भी यूज़ कर सकते हो। तो इसमें क्या हुआ, आप किसी भी फंक्शन को, इस क्लास के किसी भी फंक्शन को आप कॉल करोगे, उससे पहले इनिट मेथड ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाएगा। और इसके अंदर सबसे पहले क्या होता है, वेरिएबल डिफाइन होता है। उसके बाद हमने प्रिंट हाई दिया था ताकि आप देख सको, इसीलिए दो बार हमें पहले हाई मिला इन दोनों के कारण। उसके बाद हमें यहाँ पर फीचर के जगह रैम और एच डी मिल गया, सिक्सटीन जी बी और एट जी बी, जैसे कि हमने पास किया था इस वेरिएबल के अंदर। तो यहाँ पर अभी हम क्या दिखाएंगे आपको, थोड़ा बहुत और चीज़ें हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप एक काम कर सकते हो, मान लो यहाँ पर हम और एक वेरिएबल लेते हैं self dot pro. Okay, self dot pro हमने ले लिया। यहाँ पर और एक वेरिएबल हम लिख लेते हैं, प्रो नाम का हमें एक और वेरिएबल दे रहे हैं, और इसे हम अभी डिफाइन नहीं करेंगे, डायरेक्ट इसमें वैल्यू हम सेव करेंगे। तो इनिशलाइज करते हैं इस वेरिएबल को, मान लो प्रोसेसर मतलब प्रो, तो यहाँ पर हम आई फाइव दे देते हैं, आई फाइव हमने दे दिया। अभी मान लो यहाँ पर हम डायरेक्ट, तो इस इनिट मेथड में आप नॉट ओनली वेरिएबल लिख सकते हो, डिफाइन कर सकते हो, बट उसे आप इनिशलाइज भी कर सकते हो, मतलब उसके अंदर वैल्यू भी सेव कर सकते हो। तो अभी आप क्या कर सकते हो, आप यहाँ पर वैल्यू दे सकते हो। आप अगर वो सेम वैल्यू देना चाह रहे हो तो आप एक काम करो, प्रो इक्वल्स टू उसके बाद आई फाइव दे दो, आई सॉरी हम कोटेशन के अंदर देना होगा आई फाइव। यहाँ पर अगर आपको प्रिंट करवाना है तो आपको कॉमा देके फिर से वो वैल्यू मेंशन करना होगा, मतलब अगर आपको ये प्रिंट करवाना है तो मान लो यहाँ पर भी हम एक काम करते हैं, यहाँ पर कॉमा देके सेल्फ डॉट प्रो देते हैं, उससे क्या होगा, वो वैल्यू प्रिंट हो जाएगा self dot pro, P R O pro. और उसके बाद यहाँ पर हम प्रो की वैल्यू दे रहे हैं, हालांकि प्रो सेम है बट फिर भी हम दिखाते हैं आपको थोड़ी बहुत चीज़ें। तो यहाँ पर आई फाइव है, तो अभी क्या करोगे, राइट क्लिक करते हैं और रन करते हैं।
तो यहाँ पर आप देख सकते हो आई फाइव आई फाइव दोनों में आ गया। मान लो यहाँ पर आई फाइव की जगह हम अगर कुछ और दे आई सिक्स दे देते हैं इसका, और इसका आई फाइव ही रहने देते हैं। तो राइट क्लिक करते हैं, रन करते हैं। उसके बाद आप देख सकते हो इसका आई फाइव ही है, इसका भी आई फाइव है, मतलब आई सिक्स चेंज नहीं हुआ। मतलब यहाँ पर आप प्रो की वैल्यू चेंज नहीं कर सकते हो अगर आप इसके अंदर ऑलरेडी डिफाइन कर देते हो, ऑलरेडी वैल्यू सेव कर देते हो। तो यहाँ पर अगर आप कोई वैल्यू इनिशियलाइज कर सकते हो तो ऐसे तो आप चेंज नहीं कर सकते। तो अगर चेंज करना है तो कैसे करना है, तो यहाँ पर सिंपली आप क्या कर सकते हो, पहले उस ऑब्जेक्ट का नेम दे दो जिस ऑब्जेक्ट के लिए आप उस वैल्यू को चेंज करना चाह रहे हो। मान लो कॉम्प वन के लिए हम चेंज करना चाहते हैं, उसे आई सिक्स करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर उसके बाद डॉट दो, उसके बाद नेम ऑफ द वेरिएबल दो। यहाँ पर हमारा वेरिएबल नेम है प्रो जिसे आप चेंज करना चाह रहे हो। उसके बाद इक्वल्स टू दो, उसके बाद न्यू जो वैल्यू आप सेव करना चाहते हो उसके अंदर वो दो। मान लो हम यहाँ पर सिक्स देते हैं, आई सिक्स, वो भी एक स्ट्रिंग, इसीलिए हमने डबल कोटेशन के अंदर लिखा। तो ये हम वैल्यू सेव करना चाह रहे हैं। अभी यहाँ पर आप आई सिक्स दो, अभी यहाँ पर राइट क्लिक रन करो तो अभी आप देखोगे, जैसे देख सकते हो यहाँ पर आई सिक्स चेंज हो गया और यहाँ पर आई फाइव हो गया। तो आई सिक्स को चेंज तो कर सकते हो बाहर से, बट उसके लिए पहले आप जिस ऑब्जेक्ट के लिए चेंज करना चाहते हो उस ऑब्जेक्ट का नेम, उसके बाद डॉट, उसके बाद जिस वैल्यू को या फिर वेरिएबल को चेंज करना चाह रहे हो उस वेरिएबल का नाम, उसके बाद इक्वल्स टू, उसके बाद उस वेरिएबल की जो वैल्यू आप देना चाह रहे हो वो। तो यहाँ पर आप डायरेक्ट यहाँ पर भी अगर सेव करोगे तो वो वैल्यू इसी तरह चेंज कर पाओगे, ऐसे चेंज नहीं कर पाओगे। आई होप आप समझ गए। तो इन सबको क्या कहा जाता है, इंस्टेंस वेरिएबल। इनिट के अंदर जितने भी वेरिएबल्स होते हैं उन सबको कहा जाता है इंस्टेंस वेरिएबल। बट अभी स्टैटिक या फिर क्लास वेरिएबल किसे कहा जाता है वो देखते हैं। तो यहाँ पर जितने सारे वेरिएबल्स आप इस इनिट मतलब इस कंस्ट्रक्शन मेथड या फिर इनिट मेथड के बाहर लिखोगे उन्हें क्लास वेरिएबल या फिर स्टैटिक वेरिएबल कहा जाएगा। तो स्टैटिक वेरिएबल कैसे लिखे, मान लो यहाँ पर आप नेम देना चाहते हो, नेम इक्वल्स टू कंप्यूटर का नाम देना चाहते हो, सॉरी यहाँ पर नेम इक्वल्स टू डेल देना चाहते हो, डी एल एल डेल, तो ये सॉरी ये स्ट्रिंग होगा डी एल एल डेल। तो यहाँ पर अभी ये वेरिएबल हो गया क्या, स्टैटिक वेरिएबल या फिर क्लास वेरिएबल। अभी किसी क्लास वेरिएबल को यूज़ करने के लिए हमें एक अलग मेथड चाहिए होगा। मतलब ये जो मेथड है फीचर मेथड है, इसे कहा जाता है इंस्टेंस मेथड। तो क्लास के अंदर जो मेथड्स होते हैं वो भी कई तरीके के होते हैं। तो अभी बात करते हैं मेथड्स कितने तरीके के होते हैं। तो क्लास में मेथड्स जनरली तीन तरीके के होते हैं, एक है इंस्टेंस मेथड, दूसरा है क्लास मेथड और तीसरा है स्टैटिक मेथड। तो वेरिएबल में हमने देखा कि दो तरीके के होते हैं, इंस्टेंस और क्लास और स्टैटिक एक ही होता है, उसका दो नाम है, क्लास या फिर उसे आप स्टैटिक भी कह सकते हो। बट मेथड में क्या होता है, ये तीन तरीके का होता है, क्लास और स्टैटिक अलग-अलग तरीके का होता है। तो समझते ही ये सारी मेथड्स कैसे है और क्यों है।
जैसे कि ये मेथड फीचर्स ये क्या यूज़ करता है, रैम, एच डी और प्रो। और रैम, एच डी और प्रो क्या है, ये तीनों इनिट फंक्शन के अंदर है। और इनिट फंक्शन के अंदर जितने भी वेरिएबल्स आप डिफाइन करते हो वो सारे क्या होता है, इंस्टेंस वेरिएबल। तो instant method only instance variable को ही यूज़ कर सकता है। तो जो मेथड इंस्टेंस वेरिएबल को यूज़ कर सकता है उसे कहा जाता है इंस्टेंस मेथड, और वो किसी क्लास या फिर स्टैटिक वेरिएबल को यूज़ नहीं कर सकता है। तो अभी देखते हैं क्लास मेथड क्या होता है। तो यहाँ पर मान लो एक हम मेथड लिखते हैं डी डेफ, और इस मेथड का नाम क्या देंगे हम, आ, नेम देते हैं, कंपनी नेम है तो C O M name, company name. उसके बाद यहाँ पर हमें, तो यहाँ पर अभी सेल्फ के जगह आपको सेल्फ नहीं देता है। सेल्फ कब देना है, जब आप कोई भी इंस्टेंस वेरिएबल को लेके काम करते हो और जो मेथड है वो इंस्टेंस मेथड है। बट यहाँ पर हम ये एक क्लास मेथड लिख रहे हैं, इंस्टेंस मेथड नहीं है। तो क्लास मेथड में सेल्फ की जगह आपको सी एल एस क्लास देना होगा, C L S not class, C L S देना होगा। उसके बाद यहाँ पर हम कोलन देने के बाद नीचे आ जाएंगे। उसके बाद इसके अंदर के जो स्टेटमेंट्स है वो हम देंगे। तो मान लो यहाँ पर हम प्रिंट करवाना चाह रहे हैं P R I N T print. उसके बाद यहाँ पर देते हैं कंपनी नेम देते हैं, तो कंपनी कंपनी नेम इज़, उसके बाद कॉमा दे के देते हैं। आप फॉर्मेट सिंटैक्स भी यूज़ कर सकते हो। तो हम क्या देंगे यहाँ पर, अभी आप कैसे डिफाइन करोगे, तो आपको देना होगा C L S class dot dot, उसके बाद देना होगा उस क्लास वेरिएबल का नाम, मतलब है नेम। तो यहाँ पर क्लास वेरिएबल है नेम, तो उस इंस्टेंस वेरिएबल में हम सेल्फ यूज़ करते थे as a variable definer, but यहाँ पर क्लास मेथड में हम क्या करेंगे, जो यहाँ पर सेल्फ के जगह हम क्लास देंगे और यहाँ पर भी सेल्फ के जगह क्लास देंगे, मतलब जितने भी सेल्फ है वो क्लास से रिप्लेस हो जाएंगे क्लास मेथड में। तो यहाँ पर ये हो गया क्लास मेथड, बट अभी और एक चीज़ बाकी है। तो क्लास मेथड को समझाने के लिए क्लास को आपको अलग से बताना पड़ेगा कि ये जो मेथड है ये एक क्लास मेथड है, इसीलिए यूज़ किया जाता है डेकोरेटर। तो डेकोरेटर कई चीज़ों में यूज़ होता है। अभी जो हम यूज़ करेंगे वो इसलिए है ताकि हम ये जो मेथड है इसे हम अलग से बता सके क्लास को कि ये एक क्या है, क्लास मेथड है। तो इसीलिए हमें पहले एट द रेट देना पड़ता है, एट द रेट मतलब डेकोरेटर, उसके बाद उस डेकोरेटर का नाम, तो मतलब ये है क्लास मेथड। तो यहाँ पर C L S S class देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्लास मेथड के नाम से एक वैलिड सिंटैक्स है। तो एट द रेट उसके बाद क्लास मेथड लिखोगे, उसके नीचे जो भी फंक्शन दोगे वो एक क्या होगा, वो एक क्लास मेथड होगा, और उसके अंदर ओनली आप क्लास वेरिएबल ही यूज़ कर सकते हो, क्लास या फिर स्टैटिक वेरिएबल। तो ये हो गया, क्या हो गया, क्लास फंक्शन। नाउ आप उसे कॉल करना चाह रहे हो तो कॉल कैसे करोगे, तो यहाँ पर आ, एक काम करते हैं हम, फीचर की जगह यहाँ पर फीचर अभी एक काम करते हैं, इसको हम इरेज कर देते हैं, हम ओनली वन सिंटैक्स यूज़ करते हैं ताकि गड़बड़ ना हो। और इस फीचर की जगह हम अभी क्या करेंगे, हम अभी करेंगे इस आ, कम नेम को। तो यहाँ पर आपको, और यहाँ पर आपको क्या देना होगा, कुछ भी नहीं अभी, क्योंकि हमें कुछ पास करना नहीं है इसके अंदर। ऑलरेडी जो पास है वो ऑलरेडी डिफाइन है, उसकी वैल्यू ऑलरेडी दिया गया है, तो हमें कुछ भी पास नहीं करना है। यहाँ पर आप राइट क्लिक करो, रन करो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो दो बार हाई मिला और कंपनी नेम इज़ डेल हो गया। तो यहाँ पर दो बार हाई क्यों मिला, क्योंकि दो ऑब्जेक्ट है इसलिए दो बार हाई मिला और उसके बाद कंपनी नेम डेल मिल गया हमें। तो ऐसे ही काम करता है एक क्लास मेथड। तो उसके बाद हम देखते हैं स्टैटिक मेथड क्या है। तो स्टैटिक मतलब है आप मान लो ऐसा कोई फंक्शन लिख रहे हो जिसके अंदर कोई भी वेरिएबल आप यूज़ नहीं कर रहे हो, ना ही इंस्टेंस वेरिएबल ना ही क्लास या फिर स्टैटिक वेरिएबल, तो उसे कहा जाता है स्टैटिक मेथड। तो स्टैटिक मेथड लिखने से पहले आपको डेकोरेटर देना होगा, at the rate static decorator देना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हो स्टैटिक डेकोरेटर, तो स्टैटिक मेथड लिखना होगा, वो एक डेकोरेटर कहा जाता है इसे। उसके बाद आपको डिफाइन करना होगा जो भी फंक्शन आप देना चाह रहे हो। मान लो यहाँ पर देना चाह रहा हूँ मैं कि प्राइस, प्राइस मान लो ये हमें कोई वेरिएबल हमें नहीं चाहिए, हमें पता है कितना प्राइस पड़ेगा या फिर होगा। तो यहाँ पर आप कोई भी ना ही आपको सेल्फ देना होगा ना ही आपको क्लास देना होगा। क्यों? सेल्फ दिया जाता है इंस्टेंस वेरिएबल यूज़ करने के वक्त और क्लास दिया जाता है क्लास या फिर स्टैटिक वेरिएबल यूज़ करने के वक्त। बट हम यहाँ पर क्या करेंगे, कोई भी वेरिएबल यूज़ नहीं करेंगे, तो हमें ना ही सेल्फ देना पड़ेगा ना ही क्लास देना पड़ेगा। यहाँ पर मान लो यहाँ पर हम प्रिंट करना चाह रहे हैं तो प्रिंट करो। उसके बाद प्रिंट हम क्या करना चाह रहे हैं कि the price is the P R I C price is forty five K, तो हमने ये दे दिया। तो इसके अंदर कोई भी वेरिएबल आप देख सकते हो हम यूज़ नहीं कर रहे, इसीलिए इसे कहा जाता है स्टैटिक मेथड, मतलब इसमें कुछ भी चेंज नहीं होता है। तो अभी आपको अगर ये कॉल करना है, कैसे कॉल करोगे, सिंपली कॉम नेम की जगह मान लो यहाँ पर हम देते हैं स्टैटिक, स्टै सॉरी स्टैटिक नहीं, उसका नाम था प्राइस, तो डॉट पी आर आई, तो यहाँ पर आप देख सकते हो प्राइस आ गया। तो इसके अंदर कोई भी आपको कुछ भी पास नहीं करना है, ना ही क्लास ना ही सेल्फ ना ही कोई भी यहाँ पर वेरिएबल आपको कुछ भी पास नहीं करना है। तो राइट क्लिक करो, रन करो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो हाई हाई मिला और उसके बाद द प्राइस इज 45 के, तो हमें प्राइस भी मिल गया। हाई हाई दो ऑब्जेक्ट के कारण मिला है और उसके बाद हमें प्राइस मिल गया, ये द प्राइस इज 45 के। तो इसे कहा जाता है स्टैटिक मेथड। स्टैटिक मेथड को लिखने का जो सिंटैक्स है वो है डेकोरेटर पहले at the rate static method, उसके बाद उस फंक्शन को आपको लिखना होता है। स्टैटिक मेथड मतलब कोई भी वेरिएबल यूज़ ना हो उसे कहा जाता है स्टैटिक मेथड। क्लास मेथड मतलब क्लास वेरिएबल को यूज़ करके जो मेथड बनाया जाता है उसे क्लास मेथड कहा जाता है। और इंस्टेंस मेथड मतलब इंस्टेंस वेरिएबल को यूज़ करके जो मेथड बनाया जाता है उसे इंस्टेंस मेथड कहा जाता है। और इंस्टेंस वेरिएबल मतलब इनिट मेथड के अंदर जितने भी वेरिएबल्स आप डिफाइन करोगे उन सबको कहा जाएगा इंस्टेंस वेरिएबल, और उसके बाहर जितने भी वेरिएबल्स आप डिफाइन करोगे उसे कहा जाएगा क्लास या फिर static variable. So I hope आपको क्लियर हो गया कैसे क्लास लिखते हैं, क्लास में कितने सारे फंक्शन होते हैं, कैसे फंक्शन को यूज़ करते हैं, क्लास में कंस्ट्रक्शन फंक्शन किसे कहा जाता है, इनिट मेथड किसे कहा जाता है, हालांकि दोनों सेम है। कैसे आप क्लास में बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो, ऐसे ही कर सकते हो। तो यहाँ पर आप नेस्टेड क्लास भी लिख सकते हो, जैसे हमने नेस्टेड लूप देखा था, नेस्टेड if else condition देखा था, नेस्टेड फॉर लूप देखा था, वैसे ही आप क्लास के अंदर भी इनर क्लास लिख सकते हो, मतलब एक क्लास के अंदर दूसरा क्लास लिख सकते हो। तो अभी यहाँ पर हम क्या सीखेंगे, इनर क्लास या फिर नेस्टेड क्लास, मतलब एक क्लास के अंदर दूसरा क्लास कैसे लिखे। तो मान लो ये सारी चीज़ें हम अभी इरेज करते हैं, बहुत सारी चीज़ें हो गई, तो इन सबको हम अभी इरेज करते हैं, बिल्कुल एकदम एम्प्टी करते हैं इस बॉक्स को। अभी यहाँ पर क्या करते हैं, कोई भी क्लास लिखते हैं, C L S S class, मान लो क्लास ए लिखते हैं हम, कोई भी नेम दे सकते हो आप। उसके बाद यहाँ पर सॉरी कुछ भी नहीं, क्लास ए, उसके बाद इसके अंदर आप कोई भी फंक्शन लिख सकते हो, इनिट लिख सकते हो, बिना इनिट के फंक्शन लिख सकते हो। तो यहाँ पर मान लो यहाँ पर एक फंक्शन है लैपटॉप, ओके लैपटॉप, उसके बाद सॉरी यहाँ पर लैपटॉप, उसके बाद सेल्फ होगा। उसके बाद यहाँ पर मान लो हम प्रिंट करना चाह रहे हैं कुछ भी, हम यहाँ पर इनिट नहीं लेंगे क्योंकि हम खुद ब खुद ये दे देते हैं। यहाँ पर देंगे आई फाइव और वन टी बी, ओके हम ये दोनों देते हैं। उसके बाद मान लो यहाँ पर हम और एक क्लास चाह रहे हैं, तो ये क्लास ए है, मतलब उसके अंदर हम एक और क्लास रखे हैं, मान लो वो है कंपनी नेम, तो कंपनी नेम कम नेम, तो ये और एक आ, क्लास है इस क्लास के अंदर। तो सबसे पहले हमने क्लास ए दिया, तो जैसे हम फंक्शन लिखते हैं वैसे ही दूसरा क्लास है यहाँ पर हम लिख रहे हैं। यहाँ पर हमने सॉरी यहाँ पर हमको देना होगा कोलॉन, उसके बाद इसके अंदर के स्टेटमेंट्स हमें पास करना होगा। मान लो यहाँ पर भी डेफ है, उसके बाद यहाँ पर डेफ, उसके बाद नेम दे सकते हैं, सिर्फ नेम दे देते हैं, उसके अंदर सेल्फ, उसके बाद यहाँ पर प्रिंट करते हैं P R I N T print company name या फिर सेल्फ नेम। तो यहाँ पर कंपनी नेम हम एक काम करते हैं, सॉरी यहाँ पर देते हैं डेल। तो ये हो गया हमारा एक क्लास के अंदर दूसरा क्लास। ओके, नाउ हमें ये क्लास क्या है, ये है डिजाइन। अभी एक ऑब्जेक्ट लेना होगा, रॉ मटेरियल पहले लेना होगा। कैसे लेते हैं, तो सबसे पहले अगर इस क्लास को हम कॉल करें, कैसे कॉल करेंगे, सबसे पहले लिखेंगे कोई भी एक ऑब्जेक्ट, मतलब कोई भी वेरिएबल, मान लो लैप वन, लैप वन है। तो यहाँ पर लैप वन इक्वल टू हम उस क्लास को बुलाते हैं तो ये कॉल कर दिया हमने क्लास को। मतलब हमने यहाँ पर कंस्ट्रक्टर दे दिया। इसे कंस्ट्रक्टर कहा जाता है मतलब क्लास नेम उसके बाद दो पैरेंथेसिस उसके बाद यहाँ पर क्या कर सकते हैं हम? तो यहाँ पर अगर हम राइट क्लिक करें रन करें, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ भी नहीं आया। क्यों? क्योंकि ये जो लैपटॉप है उसे हमें कॉल करना होगा अलग से। तो एक काम करते हैं, लैप वन कर सकते हो, डॉट उसके बाद नेम ऑफ़ द फ़ंक्शन, तो यहाँ पर लैपटॉप हम ले सकते हैं। तो जैसे लैपटॉप लेंगे, यहाँ पर कोई भी वेरिएबल हमें पास नहीं करना है तो कुछ भी नहीं देना है। तो यहाँ पर राइट क्लिक करें और रन करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हो आई फाइव वन वन टी भी आ गया इस लैपटॉप का।
अभी मान लो आपको इस इनर क्लास के इस इनर फ़ंक्शन को आपको कॉल करना है तो कैसे करोगे? तो यहाँ पर आपको एक और ऑब्जेक्ट क्रिएट करना होगा। मान लो लैब टू आपने एक ऑब्जेक्ट ले लिया। अभी पहले आपको आउटर क्लास को लिखना होगा, जैसे कि आउटर क्लास क्या है ए, उसके बाद डॉट देना होगा, उसके बाद इनर क्लास का नेम लिखना होगा जो कि है कॉम नेम। उसके बाद जैसे आप देते हो वैसे ही, तो सिंटैक्स ए में बस आपको पहले आउटर क्लास लिखना होगा, उसके बाद डॉट, उसके बाद इनर क्लास, उसके बाद दो पैरेंथेसिस। अभी मान लो आपको उसके अंदर की कोई भी फ़ंक्शन एक्सेस करनी है, कैसे करोगे? पहले उस ऑब्जेक्ट का नाम दोगे जिस ऑब्जेक्ट को आपने कंस्ट्रक्शन के द्वारा कंस्ट्रक्ट किया, मतलब इसे कहा जाता है कंस्ट्रक्शन, और आपने इस ऑब्जेक्ट को कंस्ट्रक्ट या फिर बनाया। तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट टू, उसके बाद डॉट। अभी आप अगर देखोगे तो यहाँ पर आपको वैलिड नेम दिखाएगा, इस इनर क्लास के फ़ंक्शन को दिखाएगा अभी। तो यहाँ पर नेम आप देख सकते हो। अभी अगर आप राइट क्लिक रन करोगे तो यहाँ पर आप देख सकोगे डेल और दोनों आ गया। तो ऐसे ही इनर क्लास के किसी भी फ़ंक्शन को आप यूज़ कर सकते हो डिफरेंट ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के बाद। मतलब वैसे ही आपको एक ऑब्जेक्ट बनाना होता है, बस जो इनर क्लास है उसके पहले के जो आउटर क्लास है वो आपको देना पड़ता है, बाकी उसके बाद आप नॉर्मल जैसे करते हो वैसे आप कर सकते हो। तो ये है इनर क्लास की कॉन्सेप्ट। तो ऐसे आप इनर क्लास के अंदर एक और क्लास, इनर क्लास या फिर नेस्टेड क्लास लिख सकते हो। तो अभी चलिए समझते हैं इनहेरिटेंस क्या होता है। तो इसे अभी रिमूव करते हैं और समझते हैं इनहेरिटेंस क्या होता है। तो इतना तक हम रिमूव कर देते हैं। तो मान लो यहाँ पर लैपटॉप के जगह यहाँ पर फीचर है, F E A T U R E feature, यहाँ पर वन हो गया। तो ये फीचर वन है। तो यहाँ पर क्या प्रिंट होगा, F E A T U R E feature one of A. तो यहाँ पर इसे हम कॉपी कर लेते हैं। क्या कर रहे हैं अभी, अभी आपको हम समझाते हैं, जस्ट थोड़ी देर रुको। इसे हम पेस्ट करते हैं, इसे हम फीचर टू कहते हैं और यहाँ पर फीचर टू कर देते हैं। तो ये एक क्लास ए है। तो सेम हम और एक क्लास बनाएँगे यहाँ पर। तो इनहेरिटेंस मतलब आपको हम अभी समझाएँगे, तो बस आप देखते रहो।
तो यहाँ पर क्लास बी हमने बना लिया। तो यहाँ पर इसे इरेज कर देते हैं, ए की जगह हम बी लिख देते हैं। और उसके बाद यहाँ पर फीचर वन फीचर टू तो रहेगा ही, इसमें जस्ट हम बी दे देते हैं, ए के जगह बी दे देते हैं। तो अभी मान लो यहाँ पर कितने सारे, यहाँ पर एक काम करते हैं, इस फीचर वन को थ्री कर देते और इसको फोर कर देते ताकि सेम नेम से कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। तो अभी इनहेरिटेंस मतलब समझते हैं। तो यहाँ पर दो अलग अलग क्लास है। तो आप मान लो कि अगर आपको क्लास ए की कोई भी फंक्शन आपको यहाँ पर ओनली आप प्रिंट नहीं कर सकते, आप कोई भी फंक्शन दे सकते हो, कंपेयर फंक्शन बना सकते हो, दो वैल्यू कंपेयर कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो आप अपने आप लॉजिकली फंक्शन बनाओ और दिमाग में बनाओ, उसके बाद यहाँ पर आप राइट कर सकते हो। तो यहाँ पर मान लो कि आप अगर ए के किसी फंक्शन को बुलाना चाह रहे हो तो क्या करना होगा, कोई भी एक वेरिएबल बनाओ, कोई भी एक ऑब्जेक्ट बनाओ, जैसे कि सी पी एक ऑब्जेक्ट है, सी पी वन या फिर O B one, O B one एक ऑब्जेक्ट है, उसके बाद इक्वल्स टू उसके बाद ए कॉन्स्ट्रक्ट करते हैं हम, ए कॉन्स्ट्रक्टर हमने दे दिया, तो ये ए का ऑब्जेक्ट हो गया। अभी अगर हमें कोई भी ए का फंक्शन एक्सेस करना है तो ओ बी वन डॉट उसके बाद उस फंक्शन का नेम देना होगा, फीचर वन फीचर टू। तो यहाँ पर फीचर वन भी आप एक्सेस कर सकते हो। तो उसके बाद प्रिंट करो, राइट क्लिक और रन करो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो फीचर वन ऑफ ए आ गया। यहाँ पर अगर आप ए के जगह बी कॉन्स्ट्रक्ट करते हो और बी कंस्ट्रक्टर को बुलाते हो और यहाँ पर फीचर वन अगर आप देख सकते हो, यहाँ पर फीचर वन अवेलेबल नहीं है। यहाँ पर कितने फीचर्स अवेलेबल है देखते हैं। फीचर आप देख सकते हो तीन और चार अवेलेबल है। अगर हम तीन करते हैं तो राइट क्लिक करो, रन करो, तो यहाँ पर देख सकते हो फीचर वन ऑफ बी आ गया। अभी मान लो आपको क्या करना है, इस ए के जितने भी फीचर्स है या फिर जितने भी फंक्शन आपने बनाया है उनको आपको यूज़ करना है, बट वो बी से यूज़ करना है। मतलब आप चाह रहे हो इसके जितने भी फंक्शन है वो आप बी में भी डाल दो ताकि आप बी से ए को यूज़ कर सकते हो। तो इसीलिए अभी कॉन्सेप्ट आता है इनहेरिटेंस। इनहेरिटेंस मतलब किसी दूसरे क्लास के सहारे किसी और एक क्लास की फंक्शन को एक्सेस करने को कहा जाता है इनहेरिटेंस। तो इनहेरिटेंस की मदद से कैसे आप क्लास बी से क्लास ए के फीचर्स एक्सेस करोगे या फिर फंक्शन या फिर मेथड एक्सेस करोगे, बस आप बी के बाद दो पैरेंथेसिस दे दो, उसके बाद आप को जिस क्लास को इनहेरिटेंस बनाना चाह रहे हो उस क्लास के लिए उसका नाम दे दो। जैसे कि हम चाह रहे हैं ए की जितने भी फीचर्स या फिर मेथड्स है वो हम बी से एक्सेस कर पाए, तो पहले हम बी है उसके अंदर हम ए देंगे पैरेंथेसिस के अंदर। अभी अगर आप यहाँ पर आ, देखोगे फीचर, उसके बाद फीचर, यहाँ पर आप देख सकते हो चार फीचर्स अभी अवेलेबल है, वन टू थ्री फोर, मतलब ये दोनों ए के फीचर्स में है, बट अभी बी, ये जो ओ बी वन है ये तो बी के ऑब्जेक्ट है, बट यहाँ पर जब हम ओ बी वन की जो फंक्शन है वो जब हम एक्सेस करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि ए की जो दो फंक्शन है वो भी अवेलेबल है। क्यों? क्योंकि इस इनहेरिटेंस के लिए अभी हमने ए को बी के अंदर इनहेरिटेड कर दिया, मतलब अभी हम बी से ए को यूज़ कर सकते हैं, बी से ए के जितने भी फंक्शन है उसे यूज़ कर सकते हैं। तो मान लो यहाँ पर एक देख लेते हैं हम, फीचर टू को हम यूज़ करते हैं, फीचर टू तो ए का फंक्शन हो, तो राइट क्लिक करते हैं, रन करते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो feature two of A B से, मतलब बी के ऑब्जेक्ट से हम ए के फंक्शन को हमने एक्सेस किया, तो इसे कहा जाता है सिंगल लेवल इनहेरिटेंस। तो अभी मल्टीपल इनहेरिटेंस होता है। मल्टीपल इनहेरिटेंस क्या है, मान लो यहाँ पर इसे कॉपी, एक काम करो इसे नहीं, इसे कॉपी करते हैं इस क्लास को, कंट्रोल प्लस सी, उसके बाद यहाँ पर इसे पेस्ट करते हैं, तो इसके बाद ये हो गया बी, और ये जो बी है इसे हम सी मान लेते हैं, इसे सी मान लेते हैं, और इसकी जो फंक्शन है जैसे कि ये तीन, इसे हम क्या कर लेते हैं पाँच, और इसे छः कर लेते हैं छः, और उसके बाद इस फीचर वन बी का बी को सी कर लेते हैं और इस बी को सी कर लेते हैं, और यहाँ पर बी के जगह कुछ भी नहीं देते हैं। तो मान लो यहाँ पर ए और बी दो क्लास है बिना इनहेरिटेंट के, मतलब यहाँ पर कोई भी, यहाँ पर ये पैरेंथेसिस हम हटा देते हैं, और सी एक क्लास है। मान लो अभी हम मल्टीपल इनहेरिटेंस देखेंगे, मान लो ये सी क्लास इस ए और इस बी दोनों क्लासों को क्या करेगा, इनहेरिटेड करेगा अपने अंदर, मतलब दोनों क्लास के फीचर्स वो एक्सेस करना चाह रहे हैं सी से, मतलब सी से हम ए और बी दोनों की जो फीचर्स है या फिर मेथड्स है वो हम एक्सेस करना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे मल्टीपल इनहेरिटेंस। तो मल्टीपल इनहेरिटेंस यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको देना है ए कॉमा बी, मतलब हम दोनों क्लास का करना चाह रहे हैं। अगर आपके पास और भी है तो कॉमा सी कॉमा डी ऐसे करके दे सकते हो। यहाँ पर हम ओनली ए बी देंगे। तो यहाँ पर अभी जो ऑब्जेक्ट हमने बनाया है वो हम सी क्लास की कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर फीचर्स देखते हैं कितने अवेलेबल है। तो फीचर्स यहाँ पर आप देख सकते हो one two three four five six और वन टू वन यहाँ पर है, टू यहाँ पर है, फोर, उसके बाद थ्री और फाइव सिक्स। तो सारे जितने भी ए बी सी के टोटल जितने भी फीचर्स या फिर मेथड्स है वो सारे सी ऑब्जेक्ट से हम एक्सेस कर पा रहे हैं। तो यहाँ पर आप बी की भी कर सकते हो, सी की भी कर सकते हो। रन करो, राइट क्लिक रन। उसके बाद यहाँ पर आप देखते हो बी के हमने फीचर्स एक्सेस किया है। यहाँ पर बस प्रिंट आप नहीं दे सकते हो, कुछ भी आप देख सकते हो अपने मुताबिक आप यूज़र डिफाइंड फंक्शन बना सकते हो। वो अब जब गेम बनाएंगे तब दिखाएंगे हम। पाई गेम की ट्यूटोरियल कंप्लीट वीडियो बहुत जल्दी आने वाला है, तो सब्सक्राइब करना मत भूलना इस चैनल को, और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना at the rate the computer mind के नेम से, ताकि आने वाले अपडेट्स के बारे में आपको पहले से ही पता लग जाए। तो इसे कहा जाता है मल्टीपल इनहेरिटेंस। अभी मल्टीपल इनहेरिटेंस तो हम समझ गए, अगर आप मल्टी लेवल इनहेरिटेंस करना चाह रहे हो तो क्या है, तो मल्टी लेवल और मल्टीपल दोनों अलग है। मल्टीपल मतलब एक साथ कई क्लास को इनहेरिटेड करने को कहा जाता है multiple inheritance. But multi level मतलब मान लो आप बी से ए को एक्सेस करना चाह रहे हो, यहाँ पर बी से ए को आप एक्सेस करना चाह रहे हो, मतलब बी से ए को इनहेरिटेड किया आपने। उसके बाद यहाँ पर ए से बी मतलब सी से बी को इनहेरिटेड किया, मतलब सी से बी और बी से ए, मतलब ये एक मल्टी लेवल इनहेरिटेड हो गया, मतलब मल्टीपल नहीं मल्टी लेवल। पहले ए से आएगा बी, बी से आएगा सी, मतलब सी क्या बी को इनहेरिटेड और बी ने क्या ए को इनहेरिटेड। अगर यहाँ पर अगर आप सी की कितने फीचर्स अवेलेबल है वो देखना चाह रहे हो तो फीचर करो, यहाँ पर आप देख सकते हो सी के सारे फीचर्स ही अवेलेबल है, मतलब मल्टी लेवल और मल्टीपल इनहेरिटेंस के द्वारा आप सारे फीचर्स ही एक्सेस कर सकते हो। बट जो लॉजिक है वो अलग है। लॉजिक ये है कि मल्टी लेवल में पहले आप बी को करते हो इनहेरिटेड सी के अंदर, बी ने ऑलरेडी ए को करके रखा है तो बी में तो चारों अवेलेबल है, इसीलिए सी में चारों के चारों ही इनहेरिटेड हो जाता है और उसके बाद यहाँ पर दो एक्स्ट्रा है तो छः हो जाता है। और मल्टीपल मतलब बी और सी के ये दो दो करके लेता है और अभी ये बी के चार ले रहा है। सो आई होप आप समझ गए, ज़्यादा कंफ्यूज मत हो, आप कोशिश करते रहो, ट्रायल एंड एरर प्रोसेस के द्वारा सीखते रहो तो और अच्छी तरीके से आप समझ पाओगे। तो इसे कहा जाता है मल्टी लेवल इनहेरिटेड। अभी मान लो कि यहाँ पर इनिट मेथड नहीं है, बट अगर आप इनिट मेथड देना चाह रहे हो, इनिट मतलब कंस्ट्रक्शन मेथड या फिर इनिट कंस्ट्रक्शन फंक्शन या फिर इनिट मेथड कहा जाता है उसे। तो यहाँ पर सेल्फ, यहाँ पर कितने भी वेरिएबल आप डिफाइन कर सकते हो। मान लो self dot RAM equals to RAM self dot value, एक ही देते हैं रैम समझने के लिए, और यहाँ पर रैम दे देते हैं, रैम दे देते हैं कॉमा रैम। ओके, यहाँ पर मान लो यहाँ पर ओनली इनिट मेथड है, यहाँ पर सेल्फ डॉट रैम और सेल्फ डॉट रैम, यहाँ पर कोई इनिट मेथड नहीं है बी में। अभी सी को थोड़ी देर के लिए हम मिटाते हैं ताकि आपको समझा पाए, तो यहाँ पर इसको थोड़ी देर के लिए मिटाते हैं हम। तो यहाँ पर हमारा ए और बी है, बी ने बी के अंदर हमने ए को इनहेरिटेड कर दिया। अभी ए के अंदर ए क्या है, कंस्ट्रक्शन फंक्शन या फिर इनिट मेथड है, बट ए के अंदर कोई भी मेथड नहीं है। यहाँ पर आ, तो यहाँ पर हम सी के जगह क्या करेंगे, तो एक काम करते हैं, यहाँ पर इसको हटा के बस प्रिंट कर देते हैं पी आर। आप पहले ही हमने कहा था आपको कि यहाँ पर बस आप ओनली मतलब वेरिएबल ही नहीं दे सकते हैं, आप कोई भी फंक्शन की कोई भी स्टेटमेंट आप दे सकते हो। तो यहाँ पर हम रैम को हटाते हैं ताकि अभी उतना कंफ्यूज ना करें आपको। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बी को बुलाएंगे, बी के ऑब्जेक्ट बनाएंगे, उसके बाद हम बी को बुलाते हैं। तो मान लो अभी बी को नहीं बुलाते हैं, आ, जब भी आप किसी भी फंक्शन को आप नहीं बुलाते हो, अगर आप डायरेक्टली कंस्ट्रक्ट करते हो, मतलब उस क्लास को कॉल करते हो तो उसमें ऑटोमेटिकली अगर उसके अंदर जो इनिट फ़ंक्शन है अगर रहेगा अगर रहेगा तो फिर वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट या फिर रन हो जाता है। अगर नहीं रहता तो फिर रन नहीं होता है। राइट क्लिक रन करते हैं, यहाँ पर देखते हैं तो आप देख सकते हो हाई आ गया। बट अभी बात यह है कि आपने इनिट मेथड तो ए के अंदर दिया था, बी के अंदर नहीं दिया था, फिर यहाँ पर हाई कैसे आया? तो अगर आप इस इनहेरिटेड को मिटा दो, उसके बाद राइट क्लिक करो, रन करो, और अभी अगर आप देखो कोई भी कुछ भी नहीं आया। बट जैसे आप इनहेरिटेड करते हो, यहाँ पर ए देते हो और राइट क्लिक करते हो और रन करते हो, अभी आप देख सकते हो यहाँ पर हाई आ गया। मतलब यहाँ पर यह है कि इस ऑब्जेक्ट को जैसे आप कोई भी क्लास को कॉल करते हो वैसे उसके अंदर जो भी इनिट फ़ंक्शन होता है या फिर मेथड होता है वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाता है। बट अगर उस क्लास के अंदर कोई भी मेथड ना हो, इनिट मेथड, तो वो तो एग्जीक्यूट नहीं होगा। बट अगर उसने जिस क्लास को इनहेरिटेड किया है, मतलब यहाँ पर बी ने ए को इनहेरिटेड किया है, तो उसके अंदर अगर कोई, मतलब उस इनहेरिटेड क्लास के अंदर अगर कोई इनिट मेथड होगा तो वो ऑटोमेटिकली रन हो जाएगा। इसीलिए यहाँ पर बी ने ए को इनहेरिटेड किया था, ए के अंदर इस एक इनिट मेथड है, इसीलिए इनिट मेथड में जो भी स्टेटमेंट है वो ऑटोमेटिकली रन हो गया। I hope आप समझ पा रहे हो मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ। तो इसीलिए बट अगर मान लो यहाँ पर एक, यहाँ पर एक काम करते हैं, यहाँ पर कॉपी करते हैं, ये मान लो ये बी के अंदर है, बी के अंदर अभी एक इनिट मेथड है और यहाँ पर हाई नहीं बाय दे देते हैं, कुछ भी दे दो आप, आपकी मर्जी। तो यहाँ पर अभी इनिट मेथड है, बट यहाँ पर ए में भी है और बी में भी है अभी, और बी में हमने ए को इनहेरिटेड कर दिया है। अभी देखते हैं अगर हम बी क्लास को बुलाते हैं कॉन्स्ट्रक्ट के माध्यम से, तो राइट क्लिक करते हैं और रन करते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हो अभी बाय आया, मतलब अभी यहाँ पर हाई नहीं आया। मतलब अगर जिस क्लास को हम बुला रहे हैं उस क्लास के अंदर अगर कोई इनिट मेथड होगा तो वो अपने आप एग्जीक्यूट हो जाएगा, अगर नहीं होगा तो उसके अंदर जो इनहेरिटेड क्लास है उसकी जो इनिट मेथड है वो क्या होगा, वो ऑटोमेटिकली प्रिंट हो जाएगा, एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम अगर मान लो कि आपको और नॉट ओनली बी क्लास की init method but A class की भी इनिट मेथड को एग्जीक्यूट करना है, क्योंकि उसके अंदर कुछ ज़रूरी ऐसे स्टेटमेंट है जो आपको बी में भी प्रिंट या फिर एग्जीक्यूट करवाना है। तो कैसे करोगे? सिंपली यहाँ पर सुपर दे दो, सुपर सुपर, उसके बाद डॉट दे दो, उसके बाद इनिट दे दो, मतलब सुपर डॉट यहाँ पर आप देख सकते हो, ये सॉरी इनिट मॉड्यूल नहीं, इनिट मॉड्यूल टॉड्यूल बाद में हम सीखेंगे, इनिट दे दो। तो अभी क्या होगा, जैसे ही बी क्लास को हम कॉल करेंगे उसकी जो इनिट मेथड है वो ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट होगा प्रिंट बाय तक। जैसे ही ये सुपर में आएगा, सुपर का मतलब है जो भी इसके अंदर इनहेरिटेड क्लास है उसकी जो इनिट मेथड है उसे बुलाओ। मतलब यहाँ पर इनहेरिटेड क्लास कौन सी है, ए है, तो ए के अंदर ये जाएगा, उसकी जो अगर इसमें अगर इनिट मेथड होगा तभी कॉल होगा, अगर नहीं होगा तो एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो इसके अंदर होगा तो इसलिए हाई भी प्रिंट हो जाएगा, मतलब हाई बाय दोनों प्रिंट होगा इस सुपर के माध्यम से। तो देखते हैं क्या होता है, राइट क्लिक करते रन करते तो यहाँ पर थोड़ा बहुत गड़बड़ हुआ है तो यहाँ पर हमें सुपर नहीं, यहाँ पर हमें देना होगा सुपर के बाद दो पैरेंथेसिस, उसके बाद डॉट, उसके बाद इनिट, उसके बाद पैरेंथेसिस, इस ए को हटाते हैं। तो यहाँ पर आपको ऐसे लिखना होगा सुपर, उसके बाद दो पैरेंथेसिस, उसके बाद डॉट, उसके बाद इनिट, उसके बाद पैरेंथेसिस। तो एज ए इंस्ट्रक्टर या फिर ट्यूटर आपको भी कभी कभी कंफ्यूजन होगा, बहुत सारे कॉन्सेप्ट आपको एक बार में याद रखना होता है, तो this is just obvious reason. तो यहाँ पर राइट क्लिक करते हैं, रन करते हैं, अभी देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हाई बाय दोनों प्रिंट हो गया। क्यों? क्योंकि ये सुपर के माध्यम से आपने उस इनहेरिटेड जो आ, मतलब जो क्लास है इनहेरिटेड है इसके अंदर, अगर उसके अंदर इनिट मेथड है तो उसका भी जो स्टेटमेंट है वो भी प्रिंट हो गया। तो इसीलिए आपको हाई बाय दोनों मिल गया। अगर आप कोई फंक्शन भी अगर आप आ, मतलब एग्जीक्यूट करना चाह रहे हो तो सुपर के माध्यम से वो भी कर सकते हो, नॉट ओनली इनिट फंक्शन, कोई भी फंक्शन आप कर सकते हो। यहाँ पर और एक एग्जाम्पल दिखाते हैं। तो यहाँ पर सुपर, उसके बाद ये, उसके बाद डॉट, उसके बाद मान लो कि आपको फीचर दो या फिर फीचर एक, फीचर दो को ही करते हैं, तो फीचर दो को आपको बुलाना है। तो यहाँ पर क्या होगा, जैसे हम फीचर तीन को कॉल करेंगे इस क्लास बी के इस, और उसके बाद ये जो प्रिंट होगा फीचर वन ऑफ बी, उसके बाद इस स्टेटमेंट में, मतलब इस सुपर स्टेटमेंट में जैसे जाएगा हमारा जो इंटरप्रेटर, वो क्या करेगा, वो इसके अंदर जो भी इनहेरिटेड क्लास है उसके अंदर पहले जाएगा, उसके बाद उसकी जो फीचर टू है उसे एक्सेस कर देगा, मतलब इस फीचर टू को भी क्या करेगा, एग्जीक्यूट कर देगा। देखते हैं अभी। तो यहाँ पर सबसे पहले उस फंक्शन को तो बुलाते हैं, बिना बुलाए कैसे होगा। तो ऑब्जेक्ट वन डॉट फीचर यहाँ पर कितना था, थ्री, फीचर थ्री करते हैं, तो यहाँ पर फीचर थ्री करते हैं, तो राइट क्लिक करते हैं, तो रन करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो हाई बाई तो हमें इनिट के लिए मिला, और उसके बाद फीचर वन ऑफ बी और फीचर टू ऑफ ए, तो वन ऑफ बी है ये, मतलब ये प्रिंट हुआ, और टू ऑफ ए है ये, मतलब फीचर टू यहाँ पर हमने एक्सेस किया, इसीलिए फीचर टू की जो भी स्टेटमेंट्स है वो भी प्रिंट हो गया। तो ऐसे सुपर को यूज़ करके आप एक आ, क्लास से दूसरे इनहेरिटेड क्लास के फंक्शन भी आप एक्सेस कर सकते हो। मान लो यहाँ पर मल्टीपल यहाँ पर मल्टीपल फंक्शन है, तो यहाँ पर एक काम करते हैं, इसे सी करते हैं, और यहाँ पर और एक क्लास है आपके पास सी। अच्छा, एक काम करते हैं, यहाँ पर एक और क्लास बना लेते हैं, इसे कॉपी करके। तो यहाँ पर क्लास यहाँ पर सी है, मान लो आप, मानने से क्या जाता है, मान लो। तो यहाँ पर हाई की जगह हम यहाँ पर कॉन्स्ट्रक्टेड फंक्शन देंगे, दे देते हैं। तो यहाँ पर हाई हुआ, बाई हुआ, ये सी दे देते हैं, तो हमें समझ में आएगा कि ये सी का है। यहाँ पर of B of sorry of C होगा, यहाँ पर सी का फंक्शन है, यहाँ पर ऑफ सी।
तो यहाँ पर अभी इसे मिटाते हैं तो यहाँ पर सुपर को हम अभी मिटाते हैं। तो यहाँ पर अभी क्या हुआ, यहाँ पर हमारा ए क्लास है, सी भी क्लास है, बस उसकी जो फीचर्स है वो सेम है। मतलब यहाँ पर भी फीचर वन टू है, यहाँ पर भी फीचर वन टू है, बस उसकी जो स्टेटमेंट है वो हमने थोड़ा अलग कर दिया, ए का ए है और सी का सी। तो यहाँ पर हमारे बी जो है वो मल्टीपल इनहेरिटेंस कर रहा है, मतलब ए और सी दोनों को वो इनहेरिटेड कर रहा है। बट यहाँ पर अगर हम सुपर करते हैं और डॉट इनिट करते हैं, चाहे वो फंक्शन हो, कोई भी इनिट फंक्शन हो या फिर कोई अलग फंक्शन हो, तो क्या ये एक ही इनिट मेथड को प्रिंट करवाएगा या फिर सी की करवाएगा या फिर दोनों की करवाएगा, क्या करवाएगा वो देखते हैं। तो अभी यहाँ पर बी के हमने कॉल कर दिया। यहाँ पर एक काम करते हैं, इस फीचर को इरेज करते हैं, ओनली हम कॉल करते हैं कॉन्स्ट्रक्ट को, तो रन करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमें हाई और बाय मिला। तो यहाँ पर हाई बाय मतलब बाय इसका मिला और हाई ए का मिला। ए का क्यों मिला अभी, सी का क्यों नहीं मिला? क्योंकि हमने तो सी को भी इनहेरिटेड किया था, तो सी का क्यों नहीं मिला? तो यहाँ पर आता है मेथड रेजोल्यूशन ऑर्डर या फिर एम आर ओ की कॉन्सेप्ट। मतलब जब भी आपके अंदर कोई भी मल्टीपल इनहेरिटेड क्लास होगी तो जो सुपर है वो कौन से इनिट को लेगा, वो लेफ्ट साइड वाले क्लास के इनिट को पहले प्रिंट करवाएगा, मतलब लेफ्ट साइड वाले क्लास के इनिट को ही एक्सेस करेगा, राइट साइड वाले नहीं करेगा। इसे कहा जाता है मेथड रिजोल्यूशन ऑर्डर। मतलब अगर ये ये कहाँ पर है, लेफ्ट साइड में है, और सी कहाँ पर है, राइट साइड में है। आप समझ सकते हो अगर आप कंप्यूटर के सामने बैठे हो तो ये आपकी लेफ्ट साइड होगी, ये राइट साइड होगी। और मेथड रेजोल्यूशन ऑर्डर ये कहता है कि अगर आपके पास मल्टीपल इनहेरिटेड क्लास है तो अगर आप सुपर यूज करोगे तो उसकी कोई भी फंक्शन आप दे सकते हो, नॉट ओनली इनिट। यहाँ पर आप जैसे फीचर थ्री में हमने फीचर टू किया है तो आप कर सकते हो। तो यहाँ पर फीचर टू के सी के बदले यहाँ पर एक ही फीचर टू प्रिंट होगा। क्यों? क्योंकि एम आर ओ मतलब मेथड रिजोल्यूशन ऑर्डर के तहत जो भी क्लास सबसे पहले लेफ्ट में आएगा उस क्लास की उस फंक्शन को अगर सेम नेम से दोनों की फंक्शन होगा तो लेफ्ट साइड में जो क्लास पहले आएगा उसकी फंक्शन को प्रिंट या फिर रन किया जाएगा। तो इसे कहा जाता है M R O method resolution order. So I hope आप समझ गए। यहाँ पर आप एक काम करो, आप खुद ब खुद यहाँ पर प्रिंट थ्री में फीचर टू देख के देखो और देखो कि सी की फीचर टू प्रिंट हो रहा है या फिर एक ही। तो आप ये खुद ब खुद देखो, हमने बस आपको सुपर की इनिट मेथड दिखा दिया। और ऐसे ही आप सुपर को इनहेरिटेंस के अंदर यूज कर सकते हो और इसे ही कहा जाता है इनहेरिटेंस। तो हमने सीखा single level inheritance, multi level inheritance और मल्टीपल इनहेरिटेंस। तो दोनों में कंफ्यूज मत होना। मल्टी लेवल मतलब ए से बी, बी से सी, और मल्टीपल मतलब सी से ए और बी दोनों को एक साथ एक्सेस करना, या फिर बी से ए सी दोनों को एक साथ एक्सेस करने को कहा जाता है मल्टीपल इनहेरिटेंस। और सिंगल तो हमने पहले ही सीखा एक से एक को, और सुपर से हमने सीखा किसी भी फीचर को किसी एक क्लास से किसी दूसरे इनहेरिटेड क्लास की अगर कोई भी फीचर हम एक्सेस करना चाह रहे हैं तो हमें सुपर यूज करना होता है।
So I hope you like this Python tutorial. तो ये हमारा लास्ट Python tutorial था। तो हमने ऑलरेडी आपको फंक्शन, वेरिएबल सब कुछ हमने पाइथन का आपको सिखा दिया था। तो ये था last video of Python course. तो ये कंप्लीट Python कोर्स चल रहा था from tutorial 1 to this tutorial. तो ये है last Python tutorial of object oriented programming in Python. So I hope आपको समझ आ गया होगा कि object oriented programming है क्या, कैसे पाइथन में उसे हम इम्प्लीमेंट करें, उनके जितने भी वगैरह कॉन्सेप्ट थे, थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट हो या प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट हो, हमने सब कुछ आपको सिखा दिया। So I hope you really enjoy this course, this Python Hindi course. तो अगर आपने ये कोर्स नहीं देखा है, आप इस वीडियो में फर्स्ट है, तो please do visit in my Python complete course. ये कंप्लीट Python कोर्स चल रहा था, हमने एकदम फुल, एकदम why you have to learn Python in 2020 से लेके हमने एकदम कंप्लीट पाइथन आपको सिखाया था। तो इसके पहले जो हमने कोर्स दिया था वो था कंप्लीट एथिकल hacking कोर्स। तो अभी हम इन दोनों को कंबाइन करेंगे और एथिकल हैकिंग की जो एडवांस पार्ट है वो हम आपको सिखाएँगे। बट उससे पहले हम आपको सिखाएँगे how do you make games in Python, चाहे वो स्नेक गेम हो, कार रेस हो। तो हम अभी पाई गेम की ट्यूटोरियल स्टार्ट करेंगे और इसको बहुत जल्दी आपको सिखा देंगे और उसके बाद आप पाइथन से कोई भी गेम डेवलप कर पाएँगे। और उसके बाद हम चलेंगे हैकिंग के एडवांस सेशंस में, इस पाइथन को यूज करके कैसे आप की लॉगर वगैरह वगैरह चीजें कैसे आप बना सकते हो, सारी चीजें हम आपको सिखाएँगे। तो अगर आपको ये कोर्स अच्छा लगा तो do subscribe my channel and like this video and comment down below. तो इसमें और भी थोड़ा बहुत एडवांस चीजें हैं जैसे कि polymorphism, but polymorphism only theoretical concept से भरा है, उसमें जो भी प्रैक्टिकल है वो ऑलरेडी हमने आपको कई बार सिखाया है, उसमें बस उसको थियोरेटिकली रिप्रेजेंट किया है, लाइक डक टाइपिंग, कैसे आप वेरिएबल को चेंज कर सकते हो। पॉलीमॉर्फिज्म मतलब अपनी पर्सनैलिटी को चेंज करना समय के मुताबिक। तो कैसे पाइथन प्रोग्रामिंग में सारे फंक्शन क्लास कैसे चेंज कर सकते हो आप, कैसे वेरिएबल चेंज कर सकते हो, वैसे ही थोड़ा बहुत थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट है, तो वो जरूरी बिल्कुल भी नहीं है मुझे लगा, इसीलिए मैंने इस वीडियो में उसे ऐड नहीं किया है और मैं पॉलीमॉर्फिज्म सिखाने भी नहीं वाला हूं। अगर आपको लगता है कि पॉलीमॉर्फिज्म जरूरी है आपके लिए, आप सीखना चाह रहे हो, तो कमेंट डाउन बिलो, मैं फिर एक अलग से ट्यूटोरियल उसमें बना दूँगा। But polymorphism is not something that you have to learn, because polymorphism की जो थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट है वो जरूरी है और बाकी जो प्रैक्टिकल है वो सेम है जो हमने आपको पहले सिखाया है, बस उसमें थियोरेटिकल कुछ पार्ट ऐड किया है और उसे एक अलग नाम दिया है पॉलीमॉर्फिज्म, उसमें बहुत सारे भाग दिया गया है, डक टाइपिंग ये वो वगैरह। तो I hope you really enjoy this course and if you enjoy this course don't forget to subscribe, share and like. और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो जरूर करना, at the rate the computer mind से नीचे आपको दिखाई देगा, तो जल्दी से जल्दी फॉलो करें ताकि लाइव सेशन या फिर जो भी अपडेट है हम इंस्टाग्राम पे अपडेट देते हैं तो आपको तुरंत अपडेट मिल जाएगा। तो do follow me on Instagram and Facebook page भी विजिट करो और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो ताकि डिस्कशन हो, जो भी आपको अगर हेल्प चाहिए तो आप मांग सको। So have a nice day, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट कोर्स पे।